रोडवेज बस की टक्कर की वजह से रोडवेज बस ने टैम्पो और बाइक को टक्कर मार दी, जिसकी वजह से टैम्पो चालक की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं बाइक सवार दो लोग घायल हो गए। इस वक्त ही खबर आते हुए गंभीर घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर सामने आते हुए लंगेरा फाटा के पास की ये पूरी घटना है, जहां पर रोडवेज बस ने टैम्पो को और बाइक को टक्कर मारी। टैम्पो चालक की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं बाइक सवार लोग घायल हो गए हैं। भीषण हादसा होते हुए राजस्थान के बाड़मेर से खबर सामने आ रही है, जहां एक भीषण हादसा हुआ, जहां पर रोडवेज बस ने टैम्पो और बाइक को टक्कर मार दी। इस हादसे में टैम्पो चालक की मौके पर ही मौत हो गई, तो वहीं बाइक सवार दोनों घायल हैं, जिन्हें इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। लंगेरा फाटा के पास की ये पूरी घटना बताई जा रही है। और खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी देवराज सीधा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। देवराज, रोडवेज बस ने टेम्पो और बाइक को टक्कर मारी है, जिसमें टेम्पो चालक की मौत हो गई है, तो क्या कुछ कार्रवाई की गई है? इसके साथ ही रोडवेज बस चालक कहाँ हैं? बस में सवारियां थी या फिर खाली ड्राइवर अकेला ड्राइव कर रहा था या बस की सवारियों को नुकसान पहुंचा?
जी बिल्कुल बताना चाहूंगा, बस में जरूर सवारियां थी जो रामदेवरा से रामसर की ओर जा रही थी और ये लंगेरा फाटा के पास की घटना है, जहाँ पे जो टेम्पो है उस टेम्पो में टेम्पो सवार था, उसके साथ साथ एक बाइक भी चपेट में है, जिसमें मौके पर टेम्पो चालक की तो मौत हो गई और बाइक सवार जो जो लोग हैं वो गंभीर रूप से घायल हुए और घायलों को जिला अस्पताल ले जाया गया है। हालांकि जो बस में सवार थे उनमें किसी प्रकार की कोई अभी तक कोई चोट नहीं लगी है और पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है और उसके साथ साथ टेम्पो को भी जब्त कर दिया गया है और वहां से जो बस को है एक बार वहां पे सीज कर दिया गया है। जी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद देवराज तमाम जानकारी के लिए। तो आप सभी को बता दें कि एक रोडवेज बस के द्वारा टेम्पो और बाइक को टक्कर मारने का मामला सामने आया है, जहां टेम्पो चालक की मौके पर ही मौत हो गई। बस में सवारियां थी, लेकिन बस की सवारियों में कोई जनहानि नहीं हुई है, राहत की बात यह है।